नमस्कार नियूज उत्रप्रदेश के पॉड़कास्ट खबर दिन भर में आपका स्वागत है तारीख 23 अक्टूबर दिन शनिवार मैं आपके साथ हनुराधा आईए शुरुआत करते हैं आज के मुख्य समाचारों से CM योगी आदित्यनाथ का बड़ा आरोप कहा सपा की सरकार में आतंकवादियों की उतारी जाती थी आरती CM योगी आदित्यनाथ का बड़ा निर्णय यूपी में माफिया के कबजे से मुक्त जमीनों पर बनेंगे गरीबों के आवास सुल्टानपुर के इसौली और अम्बेटकर नगर की अकबर पुर विधान सवाशेत्र में सीम योगी आज जन्सभा को करेंगे सम्बोधेत पॉंग्रेस की पृतिग्या यात्रा को बारा बंकी में हरी जंडी दिखाएंगी प्रियंका गांधी हो सकते हैं कई बड़े एलान शिया सेंट्रल वक्फ वोर्ड के आठ सदस्यों की हुई न्युक्ती वसीम रिजबी भी बने सदस्य ये थे आज की मुखे समाचार और अब खबरें विस्तार से उत्तर प्रिदेश के मुखे मंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को विपक्षी दलों पर करारा प्रहार किया और कहा की सपासरकार में हिंदूओं पर जूटे मुकद में दर्ज होते थे राम भक्तों पर गोली चलवाई जाती थी और आतंकवादियों की आरती उतारी जाती थी भारती जनता पार्टी के पिछना मोर्चा द्वारा आयोजित समाजित प्रतिनिधी सम्मेलन में चोहान समाज की लोगों को संबोधित करते हुए योगी ने कहा हमारी सरकार बनी तो सबसे पहला काम किसानों की कर्ज माफी का हुआ लेकिन 2012 में सपा की सरकार का सबसे पहला निर्णय आतंकवादियों से मुकदमा वापस लेने का था इस सम्मेलन में आगे मुखे मंत्री योगी आदित्यनाथ ने क्या कहा आईए सुनते हैं 2014 के पहले देश की स्थित क्या थे प्यापक असंतोस था अब श्वास था रोज एक निया भोटाला आ जाता था जनता के मन में प्यापक असंतोस और आक्रोस था कॉंग्रेस नेट्रिस्टा की यूपिये की सरकार देश की कीमत पर राजमिकी कर रही थी देश की बाहय सुरक्षा भी खत्रे में थी और अंत्रिक सुरक्षा भी खत्रे में थी बाहय सुरक्षा के मोर्चे पर कभी चीन, कभी पाकिस्तान, भारत की सीमाओं में गुस्पैट करता था और जब कभी इसकी आवाज उड़ती थी तो कॉंग्रेस में सब्सक्र की सरकार कहती थी नहीं चुप हो जाओ मत बोलना आंत्रिक शुरक्सा के जगे जगे आतंग बाद विर्चड़ करके वोलता था कहीं आतंग बाद है कहीं नक्सलवाद है कहीं अराजकता है और उस समाझवादी पा collapse की सरकार के समय तो आपने देखा होगा उस सरकार के समय आतंगबादियों ने मध्यकाल की याद ताजा कर दी जब मंजिरों पर मठों पर हमले होते थे ब्रहत हिंदु समाज की भावनाओं को पुठारा घाथ करके रौदा जाता था और ये त्रिस्टे कहीं देखने को मिला था समाजवादी पार्टी की सरकार के समय देखने को मिला था ठाने तैसीले ठिक चुकी थी घिरवी रग्दी की समाजवादी पार्टी के कारे करता या फिर बोजन समाजवादी पार्टी के कारे करता जब उनकी सरकार थी एवन लूट मचाई भे थे और उन स्थितियों में प्रधान मंत्री मोटी जी ने 2014 में नारा देया था सब का साथ और सब के विकास का भायो बेनों ये नारा एक हकीकत में बदली आज आप देख रहे होंगे भारती चंता पार्टी की केंडर की सरकार हो या प्रदेश की सरकार आवाज दे जा रहे हैं सब को बिना भेद भाओ के 140 बेगें बिने भाद भाओ के रसोई कैस के सिरिंडर दे जा रहे हैं बिना भेद भाओ के किसान सम्मान निदी दी जारी है बिना भेद भाओके रिण माफी की योजना हुई है बिना भेद भाओके पांच लाग रुपे की स्वास्ते पीमा का कवर दिया जा रहा है बिना भेद भाओके और सब को रासन देने की कारवाई फ्री में रासन देने की कारवाई फिना भेज़ाओके और करोना जैसी महामारी से बचाओके लिए भी सब को फ्री में वैक्सिन, सब को वैक्सिन भी फिना भेज़ाओके ये होती है सरकार पाकिस्तान और चीन भारत की सीमा में गुस्पेट नहीं कर सकता और अगर करता है तो फिर उसका मोटोड जवाब भारत देता है भारत की सेना देती है आतंगबाद की जड़ थी जिसे कॉंग्रेस में बोया था 1952 में कश्मीर में धारा 370 प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत्व में ग्रह मंत्री अमिस्पाजी ने उस भारा कोई सदेव के लिए समात्त कर दिया है उत्तरप्रदेश के मुखे मंत्री योगी आदितेनाथ ने माफिया और अपराधियों के कबजे से मुक्त कराई गई जमीनों के बहतर उपियोग के लिए बड़ा नेड़े लिया है इन जमीनों पर अपसरकार गरीवों के छट के सपने को पूरा करने की नीव रखेगी आवास बना कर उनका लाभ समुह गा वागह के करमचारियों अधिवक्ताओं और पत्रकारों को भी दिये जाने का विचार है आवास बिभाग विस्तरत प्रस्ताओं तयार कर शाशन को सौपेगा मुख्यमंत्री योगी आदत्यनाथ के निदेश पर जीरो टॉलरेंस की नीती के तहत बीते साढ़े चार वर्षों में मुख्तारंसारी वा अतीक एहमत समेत 25 चिन्हित माफिया तथा कुख्यात अपराधियों के विरोध अभियान के तहत कारवाई सुनिश्चित कराई गई है पुलिस वप्रिशाशन ने गेंगिस्टर एक्ट के तहत अब तक माफिया वा अपराधियों की पंद्रह सो करोड रुपे की संपत्यां जप्त की हैं इनमें लखनव, प्रियागराज, आजमगड, मउ, वारनासी समेत अन शहरों में माफिया के कबजे से कई जमीनों को मुक्त कराया गया है कई बड़े अवैद निर्माण भी ध्वस्त कराये गये हैं, इनमें कई वड़ी जमीने भी हैं, जिन पर वर्षों से माफिया ने कबजा कर रखा था अपराधियों वा माफियां के अवैद कबजे से छुड़ाई गई भूमी पर आवास विहीन लोगों हेतू घर बनाये जाएं, समुगा वा घा के करमचारियों, अधिवक्ताओं एवं पत्रकारों के अवास हेतू भी इस भूमी का उपियोग किया जाए, इस सम्मंध में व परकान बनाने का निर्देश दिया है। योगी का यह दोरा और यहां होने वाली जनसभा और भी महत्वकून हो जाती है। योगी ने प्रधान मंत्री के कारियों की सहराहना की और कहा कि कोविड काल में सपा तथा कॉंग्रेस की नेताओं ने लोगों को गुमरह करने का काम किया। योगी चुनाओं के लिए कॉंग्रेस पार्टी आज से प्रतिग्या यात्रा शुरू करने जा रही है। लखनव से सटे बारा बंकी में प्रभारी प्रियंका गांधी प्रतिग्या यात्रा को हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगी। प्रियंका गांधी में यात्रा को रवाना करने से पहले प्रियंका गांधी शिक्षा और नौक्रियों में महिला आरक्षन, महिलाओं के लिए मुफ्त सिक्षा, किसान की करज माफी, बिजली के दर आधे करने जैसे एलान कर सकती है प्रियंका गांधी एलान कर चुकी है कि कॉंग्रेस यूपी में 40 पृतिशतिकत महिलाओं को देगी इसके अलावा चात्राओं को मुबाइल और स्कूटी देने का वादा भी किया गया है प्रतिग्या यात्रा के तहत यूपी के चार एलाकों में 12,000 किलो मीटर की यात्रा निकालने की योजना है 31 अक्टूबर को गोरखपुर में प्रियंका गांधी की बड़ी रैली करने की योजना है इस बजह से फिलहाल तीन यात्राओं का कारिक्रम तयार हुआ है जो बुंदेल खंड शेत्र, पश्चमी यूपी शेत्र और अबद शेत्र में 23 अक्टूबर से 1 नवंबर तक चलेगी पूरवी यूपी में यात्रा गोरखपुर रैली के बाद निकाली जाएगी इस यात्रा के जरिये कॉंग्रेस अपने वड़े वादों को लोगों के बीच लेकर जाएगी जिसे पृतिग्या का नाम दिया गया है यूपी चुनाओं को लेकर प्रियंका गांधी के नेत्रत्व में कॉंग्रेस ने पूरी ताकत जोकी हुई है अपने पुराने वोट बेंक की वापसी के अलावा कॉंग्रेस की नजर खास तोर पर महिला वोटरों पर भी है प्रियंका गांधी लगातार यह संदेश देनी की कोशिश कर रही है कि योगी सरकार के खिलाफ बिपक्ष की असली घूमी का कॉंग्रेस निभा रही है हाल ही में बनारस में बड़ी रैली कर कॉंग्रेस ने जता दिया कि उसकी ताकत लोट रही है प्रतिग्या यात्रा का पहला रूट वाणासी से होकर रायवरेली में समाप्थ होगा जिसमें चंदौली, सोनभद्र, मिरजापोर, प्रियागराज, प्रतापगड, अमेठी, जिलेश शामिल होंगे इस रूट का नितरत्व पूर्व सांसद श्री प्रमोत तिवारी, पूर्व सांसद श्री राजेश, पूर्व विधायख स्री नदीम जावेद करेंगे उत्तरप्रदेश ने सिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के आठ सदस्यों का चयन कर दिया है यूपी सिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के चैर्मेन रहे वसीम रिजवी को भी सदस्य बनाया गया है आठ सदस्यों में कुछ को सरकार की ओर से नामित किया गया है जबकि कुछ का चयन राज्यपाल आनंदी वेन पटेल दौरा किया गया है शिया सेंट्रल बक्फ बोर्ड के इन आठ सदस्यों का कारेकाल पांच सालों का होगा अब इन ही आठ सदस्यों में से एक शिया सेंट्रल बक्फ बोर्ड का चेर्मेन बनाया जाएगा बक्फ बोर्ड के इन आठ सदस्यों में से एक नाम रामपुर की पूर्व बेगम नूर बानो का भी है नूर बानो आजम खान की कट्टर विरोधी मानी जाती है वे कॉंग्रेश से सांसद भी रही है बानो को निर्गरोज सदस्पद पर चुना गया क्योंकि उनके अलावा सांसद स्रेणी में दूसरा उम्मीदवार नहीं था दरसल शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड में एक सांसद को सदस्पद से चुना जाता है लेकिन वर्तमान में शिया समुदाय का कोई भी सांसद नहीं है ऐसे में पूर्ब सांसद को सदस्पद के लिए उम्मीदवारी की छूट दी गई थी इसके तहट बानों सदस्पद से बनी इसके अलावा वसीम रिजवी और उनके करीवी सायद फैस को सदस्पद से चुना गया है अन्य सदस्यों में एडवोकेट कोटे में अमरोहा के मुहमत जरीब जमाल रिजवी और सिधार्पनगर के सयद सबाहत हुसेन शामिल हैं लखनव के मौलाना रजा हुसेन और अली जैदी भी बोर्ड के सदस्य बनी राजपाल द्वारा जारी अधी सूचना में जिला महिला अस्पताल प्रयाग राज के वरिष्ट सलहकार नरूस हसन नक्वी को भी सदस्प बनाया गया है खबरों में आज के लिए बसितना ही फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्का झाल झाल